राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय तीन कर्म योग का श्लोक छत्तीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। ये श्लोक अर्जुन बोल रहे हैं, अ, जू के ऊपर आधा र, अर, जू और न में अ मिक्स करेंगे, अर्जुन उवाच, च में भी अ मिक्स किया। पहला चरण अथ, थ में अ मिक्स करेंगे, अथ, के न में अ मिक्स करेंगे, के न, प्र का अर्थ हुआ प आधा और र पूरा, पी आर ए, यू के साथ आधा का प्रयोग, तो के बाद में है अवग्रह, आपको तो की मात्रा को लंबा खींचना है, तो य शब्द पुराने के बाद य पे अनुस्वार आधा म, प्रयुक्तोयम। पहला चरण रिपीट, अथ केन प्रयुक्तोयम। दूसरा चरण पाप, प शब्द पूरा होने पर अनुस्वार प पे आधा म, पापम, चर, दोनों अक्षर पूरे हैं, दोनों में अ मिक्स करना है, चरति, पू की मात्रा बड़ी है लंबा खींचना है, पू, रू की मात्रा छोटी, पुरुष शब्द पुराने के बाद श में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, पुरुष। सेकंड चरण रिपीट, पापम चरति पुरुषः। पहला और दूसरा चरण साथ में, अथ केन प्रयुक्तोऽयं पापम चरति पुरुषः। ध्यान रखना है ये पुरुष शब्द नहीं है, पुरुष, पू को खींचना है बस। तीसरा चरण, अ नी के साथ आधा च, अनित, छ के साथ आधा न छन, अनिच्छन। फिर न पूरा है नपी, वा, वा के बाद में ध्यान देना आधा श भी है और न के बाद में ण पर जो आधे र की मात्रा है वो भी है। तो इसमें क्या होता है कि जो आधा श है वो ण के साथ पढ़ा जाएगा और आधा र पहले पढ़ा जाएगा, ठीक है। कभी भी ये इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि अपने को पहले आधा र पढ़ना है कि वार्ष्णेय पढ़ना है। तो पहले अपने को वा के बाद आधा र पढ़ेंगे, वार, फिर आधा श, वार्ष्णेय, वार्ष्णेय, और फिर य में अ मिक्स करेंगे, वार्ष्णेय। तीसरा चरण रिपीट, अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय। चौथा चरण, ब में अ मिक्स करेंगे, बला दी, दी की मात्रा छोटी है तो बला दी, और व में अ मिक्स करना है, बला दिव नियोजी, और त में अ मिक्स करना है नियोजित, त में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, नियोजितः। चौथा चरण रिपीट, बलादिव नियोजितः। तीसरा और चौथा चरण साथ में, अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजितः।
पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। अर्जुन उवाच, अथ केन प्रयुक्तोऽयं पापं चरति पुरुषः अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजितः। एक बार फिर से, अर्जुन उवाच, अथ केन प्रयुक्तोऽयं पापं चरति पुरुषः अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजितः। श्लोक का अर्थ देखते हैं। इससे पिछले श्लोक में हमने देखा था कि भगवान स्वधर्म को निभाने के लिए, स्वधर्म का पालन करने के लिए अर्जुन को प्रेरणा दे रहे हैं और कह रहे हैं कि चाहे हमें अपना धर्म गुणों से कमी, गुणों की कमी वाला दिखे, परंतु फिर भी स्वधर्म का पालन करना कल्याणकारी होता है। और स्वधर्म यानी अपने धर्म का पालन करते हुए अगर एक व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त हो जाए तो उसकी मृत्यु भी कल्याणकारक है, परंतु उसने अगर जीवन रहते हुए परधर्म का पालन किया तो वह दूसरे का धर्म उसको भय प्रदान करने वाला है, क्योंकि वह उसको जन्म मरण के बंधन में बांधने वाला है। अब स्वधर्म कल्याणकारक और परधर्म भयावह है, ऐसा इंसान जानता है। जानने के बाद में भी वो अपने धर्म में प्रवृत्त क्यों नहीं होता, इस पर अर्जुन प्रश्न कर रहे हैं। अर्जुन उवाच यानी अर्जुन बोले, अथ यानी फिर, केन, अथ केन, केन यानी किससे, प्रयुक्तोयम, इसमें दो शब्द है, प्रयुक्त धन अयम, प्रयुक्त यानी प्रेरित होकर और अयम यानी यह, पापम यानी पाप का, चरति आचरण करता है, पुरुषः, पुरुषः यानी पुरुष मनुष्य, अनिच्छन्नपि, इसमें जो न पूरा है उसमें क्या होगा, आधा न और प्लस अ बना, तो अनिच्छन, जो आधा न उसको अनिच्छ, अनिच्छ के साथ जोड़ देंगे तो अनिच्छन यानी न चाहता हुआ, इच्छा अनिच्छा यानी नहीं चाहता हुआ, और न में जो अ मिक्स किया उससे बन गया अपि, तो अपि यानी भी, वार्ष्णेय, वार्ष्णेय भगवान को संबोधित करते हुए अर्जुन इस शब्द का प्रयुक्त प्रयोग कर रहे हैं। बलादिव, बलादिव यानी बलपूर्वक। अब इसमें बलात् धन इव, इव यानी तरह, तो जबरदस्ती की तरह, नियोजितः, नियोजित यानी किसी में लगाए हुए, मतलब ऐसा जबरदस्ती लगाए हुए की तरह।
पूरा अर्थ क्या निकला? अर्जुन बोले, हे वार्ष्णेय, फिर यह मनुष्य न चाहता हुआ भी जबरदस्ती लगाए हुए की तरह किससे प्रेरित होकर पाप का आचरण करता है? ये अर्थ निकला इस श्लोक का। अर्जुन क्या प्रश्न कर रहे हैं कि जब मनुष्य ये जानता है कि स्वधर्म यानी अपने धर्म का पालन करना कल्याणकारी है, तो फिर वह अपने धर्म का पालन क्यों नहीं करता और क्यों अपने धर्म को छोड़कर परधर्म की तरफ जाता है, वो भी इस तरह जैसे कोई ज़बरदस्ती उसको परधर्म का पालन करने के लिए प्रेरित कर रहा हो, तभी तो वह परधर्म का पालन करके पाप की तरह आचरण करता है। अब इसका उत्तर भगवान अगले श्लोक में देंगे। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।